कर्म ये बताता है कि संभावनाओं के संकेत कहां-कहां से उद्घाटित हो रहे हैं, तो वहीं भाग्य ये बताता है कि हम कहां पर किस क्षेत्र विशेष के अंदर जोखिम ले सकते हैं। सर्वांगीण लाभ ये दर्शाता है कि जहां से लाभ मिल रहा है वहां आप पूर्णतया आनंदित हो रहे हैं या नहीं। जब व्यक्ति लाभ के साथ में आनंदित होता है, कर्म के सिरे के साथ में जब धन लाभ को जोड़कर देखता है तो वहां दान पुण्य की ओर कैसे जा पा रहा है, संचय की स्थितियां जो कि भविष्य को संरक्षित करने वाली होती है उसमें किस ओर बढ़ रहा है, साथ में जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए भी किस तरह से वो एक सूटेबल अप्रोच को क्रिएट कर रहा है, ये सारी ही गति धन के साथ में जुड़ी होती है। तो जब भाग्य, कर्म और लाभ की स्थितियां मासिक राशिफल के माध्यम से कुछ संकेत दे रही हो तो उसको भी जीवन में समझना आवश्यक होता है। हम यहाँ दिसंबर 2020 का मासिक राशिफल लेकर मीन राशि के जातकों के लिए उपस्थित हुए हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। चंद्रमा प्रतीकात्मक तौर पर यहाँ राशि स्थान में ही दर्शाए गए हैं। इनकी स्थितियों को परिवर्तित करके दिखाना इस मासिक राशिफल में संभव नहीं है। इसके पीछे एक वजह यह भी है कि हमारे द्वारा प्रस्तुत ये राशिफल आपकी चंद्र राशि के ऊपर आधारित है। 24 दिसंबर 2020 तक धनेश और भाग्येश जो मंगल है वो यहाँ राशि भाव में ही चलायमान रहेंगे, ऊर्जा का एक प्रमुख केंद्र बना रहे हैं। तो वहीं तृतीय भाव में नैसर्गिक तौर के ऊपर प्रथम उपचय में राहु यहाँ आपके लिए फलाफल में वृद्धि करने वाले होंगे। नवम भाव में मोक्ष कारक ग्रह राहु से बाय डिफॉल्ट अप्रोच में जो चलते हैं केतु यहीं पर, तो वहीं 11 दिसंबर तक शुक्र आप देखेंगे कि अष्टमेश होकर अष्टम भाव में और उसके बाद में भाग्य भाव में प्रवेश कर जाएंगे। बुध 17 दिसंबर तक यहाँ नवम भाव में ही रहने वाले हैं और उसके बाद में इनकी स्थितियां भी दशम भाव में जुड़ जाएगी। 15 दिसंबर तक सूर्यदेव वृश्चिक राशि में, तो उसके बाद ये भी धनु में प्रवेश करने वाले रहेंगे। कर्म भाव के अंदर प्रथम प्रकाश ग्रह की स्थितियां पूर्णतया चेतना देने वाली हो जाती है। एकादश में देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव की युति संगत स्थितियां बनी हुई है। शनिदेव स्वराशि स्थान में, तो वहीं देवगुरु बृहस्पति नीचस्थ स्थितियों में चलायमान रहने वाले रहेंगे। शुरुआत करते हैं हम प्रथम भाव के साथ में। देखिए, नौकरी पेशा जीवन के अंदर जिस ऊर्जा की आवश्यकता होती है वो ऊर्जा पूर्णतया आपके साथ में बनी रहेगी। कहीं पर भी जो संशय चल रहे थे वो दूर होते चले जाएंगे। जहां पर आपको आपके वर्किंग एक्सपर्टीज की रिक्वायरमेंट थी वो भी बहुत अच्छे से सहयोग देने वाली होगी। दूसरे आधार पर मैं आपसे ये भी निवेदन करूंगा कि लंबे समय से आप अपने नौकरी पेशा जीवन के अंदर सक्रिय नहीं हो पा रहे थे, अब यहां कोई भी इंटरव्यू कॉल आता है और आप इतनी बार खुद के लिए रिजेक्शन देख चुके थे कि अब मन में एक हताशा घर कर चुकी है, यहां फिर से आप बाउंस बैक कर सकते हैं और इस महीने के जो ये 24 दिन है अति महत्वपूर्ण तौर के ऊपर भाग्य का सहयोग भी लेकर आ रहे हैं। वजह यह है कि भाग्येश की स्थितियां यहां प्रथम भाव के साथ में जुड़ी रहेगी। धनेश की स्थितियां भी भले ही स्वयं से द्वादश हो, किंतु आपकी ऊर्जा को बढ़ाती चली जाएगी। व्यापारिक जीवन के अंदर रोटेशन नहीं बन पा रहा था, कोई ऐसी भूमि है जो आपने बहुत पहले परचेस की थी और वहां से हमको एक लिक्विडिटी रेज हो सकती है और हम फिर से रोटेशन के अंदर आ सकते हैं। मंगल जो कि भूमि सुत है, चौथी दृष्टि से जब भूमि भाव को और वाणिज्य के राशि स्थान को देखने वाले होंगे, बुध का राशि स्थान है, इसी वजह से वाणिज्य का राशि स्थान भी हो गया, तो इसी वजह से यहां फिर से कैलकुलेशन आपके लिए सुधार की ओर जाने का कार्य करने वाली होगी। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज के अंदर आप लंबे समय से लगे हुए थे, सफलता नहीं मिल पाई, ये महीना शुरुआती 15 दिनों के लिए वहां पर भी आपके लिए बेटर पोजीशन को लेकर आ सकता है। इस बात को आप स्मृतियों में रखिएगा। कुल जमा जोड़ ये महीना आत्मविश्वास से लबरेज MEEN राशि के जातकों के लिए कहा जा सकता है। वहीं द्वितीय भाव की मैं चर्चा करता हूं तो आप देखिए कि जो धन भाव के अधिपति हैं वो राशि भाव में रहेंगे। यहां धनागमन होगा भी तीव्र गति से तो खर्चे भी तीव्र गति के साथ में निकल कर आएंगे। मंगल आठवीं दृष्टि से शुक्र के राशि स्थान को देखेंगे। 1 से 11 दिसंबर तक शुक्र यहां अष्टम भाव में रहेंगे। इसी वजह से अज्ञात रूप से कुछ खर्चे आप करने वाले हो सकते हैं। जहां किसी हमको एसेसरी की रिक्वायरमेंट ही नहीं थी, जहां किसी मटेरियलिस्टिक लग्जरी को बढ़ाने की आवश्यकता ही नहीं थी, मन कहता है कि ऐसे खर्चों के साथ में चला जाए और व्यक्ति वहीं से उलझना शुरू कर देता है। जब धनागमन है उसको सहेजना आवश्यक है, जब धनागमन है उसको संचित करके निवेश की ओर लेकर जाना आवश्यक है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। मन को रोक कर रखना, मन की गति को नियंत्रित करना संभव नहीं, किंतु कई बार थोड़ा सा हम रोकें और मन की उस गति को कहीं और किसी और फैसिनेशन के साथ में डाइवर्ट कर देते हैं तो वो ज्यादा बेहतर आपके लिए रहेगा। यह है द्वितीय भाव की स्थिति। तो वहीं पर जो वाणी संबंधित कामकाज होते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा कि आप आत्मविश्वास के साथ में चल रहे हैं, आप एक इंस्टेंट अप्रोच के साथ में चल रहे हैं। कोई भी ऐसा कमिटमेंट आप वाणी के साथ में नहीं कर दें जो लंबे समय तक पछतावे के सिरे आपके साथ में जोड़ने वाला हो जाए। ये भी एक निवेदन आपसे करूंगा। वहीं कुटुंबीजनों के साथ संवाद में सरलता रखिएगा।
आप नेटिव प्लेस के साथ में जुड़कर किसी भी कामकाज को आगे बढ़ा रहे हैं, वहां पर भी हम जितना मृदुभाषिता के साथ में चलते हैं उतना ही अपने जीवन के अंदर बेहतरी को निक्षेपित करते चले जाएंगे। अन्यथा कोई भी पैतृक संपत्ति विवाद चल रहा है, वहां मुस्कुराकर चलना, दूसरे लोग जो निर्णय ले रहे हैं उसके साथ सहज स्वीकारोक्ति बनाकर रखना रिश्तों को भी बचाता है। और कुछ 19-20 रुपए पैसों में हो भी रहा है तब भी आप उसको एक तरह से छोड़ दें या फिर बहुत ज्यादा चिंताओं के साथ में लेकर चलने वाले नहीं रहे, तो संबंध भी अच्छे रहेंगे और फाइनेंशियल गेन भी होता चला जाएगा। वहीं तृतीय भाव, यहां आप देखिएगा कि राहु चलायमान है और जब भी पराक्रम में प्रथम उपचय में राहु रहेंगे, जो प्रमोशन किसी न किसी पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी यानी कि जो ऑफिस कल्चर के अंदर कई बार लोग एक पॉलिटिक्स खेलते हैं और आप उससे परेशान होते चले जाते हैं, बारंबार आप एक पूरे तरीके से जिम्मेदार व्यक्ति रहे किसी कार्य की सफलता के अंदर, किंतु जैसे ही प्रमोशन की बारी आती है कोई और चेहरा सामने आ गया और आप पीछे हो गए। राहु ऐसी जो भी पॉलिटिक्स खेली जाती है उसको साइडलाइन करने वाले होते हैं। जो भी षड्यंत्र आपके लिए बारंबार रचे जा रहे थे, जो ईश्वर ने आपके लिए रचा है, सर्वोच्च सत्ता जो सबसे प्रमुख और सार्वभौमिक रूप से रचयिता है, वो आपके लिए यहां पर तीव्रगामी स्तर के ऊपर बेहतर परिणामों को देंगे। जो प्रमोशन, जो धनागमन और साथ ही साथ में जो भाग्य के संकेत इतने लंबे समय से नहीं मिल पा रहे थे, जो ये आपके लिए पराक्रम भाव है, जो ये आपके लिए एकादश भाव है, ये नितांत तौर के ऊपर यही बता रहा है कि आप अवश्यंभावी तौर के ऊपर ऐसी सफलताओं की ओर जाते हुए नजर आएंगे। एग्जिस्टिंग जॉब के अंदर आपको अभी ग्रोथ नहीं नजर आ रही है, कोई व्यक्ति आपको ऑफर दे रहा है, कोई स्टार्टअप है, कोई भी ऐसी कंपनी है जहां से आप अपनी संभावनाओं को लेकर जा सकते हैं। जोखिम का सिरा 20% जिसने आपको चिंतित करके रखा हुआ है उसको हटाइए, 80% संभावनाओं के साथ में चलते चले जाइए। भाइयों के साथ संबंधों में यहां आपको बहुत ज्यादा ख्याल रखकर चलने की रिक्वायरमेंट रहेगी, ये आपसे मैं निवेदन जरूर करूंगा। तो वहीं यात्राओं में सावधानी, स्वास्थ्य को लेकर पूर्णतया बरत कर आप जरूर चलिएगा। वहीं चतुर्थ भाव, ये एक प्रमुख स्थिति है। आप देखिएगा कि जो कमीशनिंग संबंधी कामकाज है, सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज है, या फिर कोई भी ऐसा कार्य क्षेत्र जो कि बैंकिंग के साथ में जुड़ा होता है, चतुर्थेश होकर बुध की जो स्थितियां नवम भाव के भीतर रहेगी, ये समझकर चलना होगा कि जो द्वितीय केंद्र के अधिपति हैं, जब वो तृतीय त्रिकोण के भीतर रहेंगे तो आपके लिए ऐसे कार्यों में भाग्य सहयोग देने वाला हो जाता है, माता के साथ में जुड़ाव बढ़ने वाला होता है। और वहीं जब 17 दिसंबर के बाद से बुध की स्थितियां जब दशम भाव में होगी, सूर्य और बुध दोनों ही चतुर्थ भाव को देखने वाले होंगे, हृदय के भीतर साहस बहुत अच्छे से पनप पाएगा। ऐसे सारे क्षेत्र जिनकी मैंने चर्चा की, वहां आप वृद्धि की ओर भी जा पाएंगे। हालांकि ये जरूर ध्यान रखिएगा कि ओवर कॉन्फिडेंट होकर हम कोई भी कमिटमेंट सर्विस इंडस्ट्री के अंदर करने वाले नहीं हो।
आप कॉमर्शियल व्हीकल या फिर कोई भी लग्जरी व्हीकल संबंधी कामकाज के साथ में भी हस्तक्षेप रखते हैं। ये स्मृतियों में रखें कि कोई बहुत बड़ा चेंज लेकर आना चाहते हैं तो 1 से 15 दिसंबर तक का समय ठीक है, उसके बाद में ऐसे परिवर्तनों से दूर रहना आपके लिए बेहद आवश्यक रहेगा। वहीं पंचम भाव की यदि मैं चर्चा करूं तो यहां आप देखिएगा कि देव गुरु बृहस्पति अपने उच्च राशि स्थान को देख रहे हैं, तो इसी वजह से शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में जो स्थायित्व आपको लंबे समय से नहीं मिल पा रहा था, वहां पर एक स्टेबल मोड आ पाता है। शिक्षा संबंधी गतिविधियों के अंदर जो बारंबार परेशानियां निकल कर आ रही थी और हम कभी रिलेशन के साथ में, कभी मित्रों के साथ में अपने समय को जाया करते चले जा रहे थे, जो समय जीवन को बनाने का है वो समय जीवन को तथाकथित तौर के ऊपर ऐसे आनंद दे रहा था जो लंबे समय तक नहीं चलते। यहां से अब आपकी दूरी बनना शुरू होगी। मन कई बार कहता है कि हम ये कर क्या रहे हैं और मन वहीं से परिवर्तन की ओर लेकर जाता है। यही मन है जो कई बार कहता है कि ये कार्य करके देखा जाए और एक समय के बाद में मन ही कहता है कि नहीं, ये कार्य कहीं ना कहीं नकारात्मकता की ओर लेकर जा रहा है। ये स्पंदन दशाओं के माध्यम से जब जीवन के भीतर जब आंतरिक स्तर के ऊपर प्रवेश करते हैं तो जीवन वहीं से एक नया रास्ता पकड़ता है और ये स्थितियां आपकी क्षमताओं के साथ में जुड़ी हुई है। और आप इस बात को भी गौर करके चलिएगा कि जो भी महिलाएं फैमिली वे की ओर हैं, आपके लिए समय बेहद अच्छा है। ट्रैवलिंग करना, फिर से प्रोफेशनल लाइफ की ओर एक्टिव होना, धार्मिक ग्रंथों को पढ़ना मन को सुकून देने के बराबर रहेगा। आप अपने जीवन को उसी तरह से चलाते चले जाइएगा। यह है पंचम भाव की स्थिति। तो वहीं एक और निवेदन मैं आपसे करना चाहूंगा कि संतान पक्ष को किसी और कामकाज में आप जोड़ना चाहते हैं, कोई बड़ा रुपया पैसा लगाना चाहते हैं, ऐसा निर्णय आप ले सकते हैं, किंतु 1 से 15 दिसंबर के मध्य का समय ज्यादा ठीक कहा जा सकता है। सिक्स्थ हाउस की यदि मैं चर्चा करता हूं तो सर्वप्रथम आप ये देखिएगा कि जो षष्ठेश सूर्यदेव की स्थितियां हैं वो 15 दिसंबर के बाद से कर्म भाव में जुड़ी होगी। जो ऋण संबंधी स्थितियां लंबे समय से परेशान कर रही थी, जिसका सॉल्यूशन सामने नहीं आ पा रहा था, ये जो प्रवृत्ति बनेगी प्रमुख तौर के ऊपर आपकी कर्मशीलता की वजह से ऋण कम होते चले जाएंगे, या जो लोग आपके ऊपर लंबे समय से भरोसा नहीं कर रहे थे अब आपके कामकाज को देखते हैं, आपकी ऊर्जा को देखते हैं, वो कहीं ना कहीं आकर कहते हैं कि मैं मदद करने के लिए तैयार हूं या मैं आपके साथ में जुड़ने को तैयार हूं। जो ऋण दिया था उसको एक तरफ करते हैं, यहां सहयोगी के रूप में कार्य करते हैं। ये आपके लिए आशाओं का अनंत आकाश लेकर आती हुई स्थितियां हैं। शत्रु साइडलाइन होते चले जाएंगे। देखिएगा कि जो षष्ठेश की स्थितियां यहां शुरुआत में नवम भाव में रहेंगी, थोड़े बहुत शत्रु डराएंगे, उसके बाद में वो भी साइडलाइन होते चले जाएंगे। किंतु थायराइड जनित रोग, साथ ही साथ में अस्थि जनित विकार, और वहीं पर आप ये भी ध्यान दीजिएगा कि जो बैक पेन आदि की प्रॉब्लम होती है वो भी परेशान करने वाली हो सकती है। स्वास्थ्य में वहां पर सावधानी बरतने की रिक्वायरमेंट आपको बनी हुई है। वहीं सप्तम भाव, यहां आप देखें कि सप्तमेश जब शुरुआती सत्रह दिनों के लिए भाग्य भाव में रहेंगे, ये स्थिति बहुत बेहतर है आपके लिए। व्यापारिक जीवन के अंदर भाग्य सहयोग देने वाला होगा और उसके बाद में जब भाग्य का सहयोग मिला, आप कर्मशील होते चले गए, निर्णय के अंदर गति आई, मन की तीव्रता शांत हुई, बेहतरी आने लगती है। Communication plus technology, communication plus analytics और उसके साथ में ही एनालिटिक्स प्लस टेक्नोलॉजी, ऐसे सारे ही कामकाजी क्षेत्र विशेष इस पूरे ही महीने के अंदर आपको बेहतरीन वृद्धि देने वाले रहेंगे। कमीशनिंग संबंधी कामकाज के अंदर जहां महीनों से प्रयास था और विश्वास मन के भीतर यही था कि कहीं ना कहीं परिणाम लेकर आएंगे, ये समय परिणाम की स्थितियों को दर्शाने वाला रहेगा। ये भी एक प्रमुख आधार आपके लिए बना हुआ है। यहाँ पर व्यापारिक साझेदारियों के अंदर थोड़े से धीमेपन के साथ में आपको चलने का प्रयास जरूर करना होगा। वहीं पर यदि मैं गृहस्थ जीवन की बात करता हूं तो आप इस बात को नोट करके चलिएगा कि गृहस्थ जीवन के अंदर जो छोटी-छोटी परेशानियां चल रही थी, बारंबार एक मन मुटाव का एक स्तर सामने निकल कर आ रहा था, वहां से भी आपको एक मेजर रिलीफ मिलता चला जाएगा। गृहस्थ जीवन को आप अपने कामकाजी क्षेत्र में अगर जोड़ना चाहते हैं तब भी ये समय सम्यक आधार पर बेहतर कहा जाएगा। वहीं शुरुआती ग्यारह दिनों के लिए अष्टमेश होकर जब शुक्र अष्टम भाव में रहेंगे तो आप हिडन प्रॉब्लम्स को नियंत्रण में रखने का प्रयास कीजिएगा और ऐसे कोई भी स्तर को निमंत्रित मत कीजिएगा जो और ज्यादा डिस्टर्बेंसेस को बढ़ाने वाला हो। व्यापारिक जीवन के अंदर जो बाहरी क्षेत्र से जुड़े हुए कामकाज होते हैं, अनजान व्यक्ति के ऊपर भरोसा करने से बचना होगा। फैशन टेक्नोलॉजी संबंधी कामकाज में कोई बहुत बड़ा रुपया पैसा इन्फ्यूज करना चाहते हैं तब भी अपनी रफ्तार को रोक कर रखने का प्रयास आपको यहां पर करना चाहिए। वहीं नवम भाव की यदि मैं चर्चा करता हूं तो आप देखिएगा कि शुरुआती स्तर पर जो सूर्य बुध का बुधादित्य बनेगा, ये आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा। भाग्य का सहयोग आपको इस पूरे ही महीने उपलब्धता के साथ में है। अनुभव धोखा दे सकते हैं, वहां से जरूर सावधान रहिएगा। किंतु ग्यारह से सत्रह दिसंबर के मध्य का समय आपके लिए आकस्मिक तौर के ऊपर धनागमन को सामने लेकर आने वाला हो सकता है, जिसको भी जीवन के अंदर स्वीकार करते हुए हमको चलना चाहिए। आध्यात्मिक चिंतन यहाँ शुरुआती ग्यारह दिनों के अंदर सहयोग देगा, उसके बाद में आपके लिए मटेरियलिस्टिक लग्जरी हावी रहेगी अपने चिंतन के साथ में। वहीं दशम भाव की चर्चा करूं, यहां पर आप देखें कि पंद्रह दिसंबर के बाद से जो स्थितियां आपके सामने है, नौकरी पेशा जीवन के अंदर आप एक अलग एफिशिएंट अप्रोच के साथ में चलने वाले होंगे। वर्किंग एक्सपर्टीज लगातार बढ़ती चली जाएगी। वहीं जो प्रबंधन संबंधी कामकाज है उसके अंदर 17 से 31 दिसंबर के मध्य का समय जब बुध यहाँ दशम के साथ में चलने वाले होंगे, आपको सहयोग देंगे। पिता के साथ कामकाज में आप अधिकार के साथ चलें, आप रेस्पॉन्सिबिलिटीज को लेकर चलें, आप समय को बढ़ाकर चलें, किंतु कहीं पर भी डोमिनेट करने के प्रयास के साथ में नहीं चलें। इस मूल मंत्र को अपने साथ में जरूर जोड़कर रखें आप, ये आपसे मैं निवेदन करूंगा। वहीं एकादश भाव सर्वांगीण लाभ के अंदर वृद्धि है। बृहस्पति कारक भाव की हानि जरूर कर रहे हैं, किंतु दो समगत ग्रह जब एकादश के अंदर रहेंगे तो वहां से आपके लिए पॉजिटिव रिफ्लेक्शंस निकल कर आने वाले होते हैं। क्षमताओं में वृद्धि होती चली जाएगी। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में जो लाभ निकल कर नहीं आ पा रहे थे, द्वादश के साथ में भी मैं इस बात को जोड़कर देख रहा हूं। आप देखिए कि द्वादश और एकादश का जो ये कॉम्बिनेशन है आपके लिए वहां पर बेटरमेंट देगा। संतान पक्ष की ओर से जैसा मैंने आपको बताया ये समय सहयोग का है और वहीं सर्वांगीण लाभ में आपके लिए वृद्धि होती चली जाएगी। विदेश संबंधी कामकाज में यहां पर लाभ के सिरे और स्थायित्व संबंधी लाभ के सिरे जुड़ाव रखने वाले हैं। द्वादश भाव की मैं चर्चा करता हूं तो सर्वप्रथम व्यय जितने भी होंगे वो कहीं ना कहीं निवेश की शक्ल में सामने आएंगे। आपको लगा कि मैंने गलत खर्चा कर दिया, अगले ही दिन मालूम चलता है कि खर्चा बिल्कुल सही साबित हुआ, एक रिश्ता प्रगाढ़ हो गया और एक व्यक्ति के सामने हमारी छवि सुधरती चली गई। ये एक पोजीशन आपके सामने है। तो वहीं पर टेक्नोलॉजी को रिलेट करते हुए वर्क में विधि संबंधित कामकाज के अंदर आप जो भी अपने समय का निवेश करने वाले होंगे, समय को व्यय करने वाले होंगे, वहीं से जीवन एक नया आधार देखता चला जाएगा। तो ये था दिसंबर 2020 का मासिक राशिफल MEEN राशि के जातकों के लिए। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में हाजिर होते रहेंगे। जल्द ही आपके सम्मुख जनवरी 2021 से दिसंबर 2021 के समय अंतराल का वार्षिक वर्षफल लेकर भी हाजिर हो रहे हैं, जिसमें समग्र चर्चाएं हम आपके सम्मुख रखने वाले होंगे कि जो 2020 बीता उसके बाद में 2021 किस शक्ल में सामने आ रहा है, हम किस तरह से अपनी वर्किंग अप्रोच को आगे लेते हुए चलें। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। मुलाकात होती रहेगी। कोटिशः आभार।